नमस्ते दोस्तों, आज हम milkha singh एंड Goals के बारे में डिस्कस करेंगे। आप जानते हैं कि milkha singh ये भारत के बहुत बड़े, बहुत पॉपुलर ऐसे रनर है। उन्होंने कई कंपटीशन जीती है। If we want to get successful we should have some goal and we should write down those goal. ये गोल दो टाइप के होते हैं, एक शॉर्ट टर्म गोल और एक long term goal. Short term goal मतलब कम समय में पाने वाला गोल जो छोटा होता है। milkha singh के बारे में अगर कहा जाए तो बचपन में उन्हें उनके घर वाले कहते थे, अगर तूने सुबह इतनी रनिंग की तो मैं तुझे मिल्क दूंगा, और वो उसके लिए दौड़ते थे और फिर दूध मिलता था, वो पीते थे। उसके बाद वो आर्मी में भर्ती हुए। उन्होंने एक रनिंग चैंपियन के पास एक कोट देखा, उन्हें समझा कि ये कोट रनिंग कंपटीशन में चैंपियन होने के बाद मिलता है, तो उसके लिए उन्होंने वो रेस जीतने के लिए प्रयास किया, रेस जीती और उन्हें कोट मिला। ये हुए short, short term goal. Long term goal क्या होते हैं कि मुझे मेरे लड़के को डॉक्टर बनाना है, या मुझे इंजीनियर बनना है, या 10 साल में मुझे इतनी मेहनत लेनी है कि मैं 2 सीआर का बंगला बनाऊंगा। तो ये होते हैं long term goal. Goal should be smart goal, like specific, measurable, achievable, realistic and time bounded. मतलब अगर मुझे मेरा वेट कम करना है, मुझे फिट होना है, तो मुझे मेरा वेट कम करना पड़ेगा। फिर सिर्फ वेट कम करना पड़ेगा क्या, ऐसा कह के चलेगा क्या? नहीं, मुझे 5 किलो वेट कम करने का है। फिर वो कब करने का है? एक महीने के अंदर करना है। अगर मेरा वेट 90 है तो मैं 5 किलो कम कर पाऊंगा। अगर मेरा वेट 90 है और मैं कहता हूं कि मुझे 50 किलो करना है, that is वो रियलिस्टिक नहीं है, अचीवेबल नहीं है। और टाइम बाउंडेड कि भाई मुझे 5 किलो वजन वेट कम करना है तो एक महीने में करना है या 5 महीने में करना है। ये सब बातें जहां होती है उसे कहते हैं हम स्मार्ट गोल। milkha singh Australia में एक कंपटीशन हार गए और उसके बाद उन्होंने उनके कोच को पूछा कि 400 मीटर रनिंग जीतने के लिए कितने टाइम में मुझे दौड़ना पड़ेगा, और उस कोच ने पेपर पे लिखा 49.49.5 सेकंड। मतलब ये गोल बना लिया, it was smart गोल कि मुझे एक साल में प्रैक्टिस करनी है और ऐसी प्रैक्टिस करनी है, इतना तेज भागना है कि मैं 400 मीटर ये दौड़ 49.5 सेकंड में कंप्लीट करूं।
और फिर उसके लिए उन्होंने बहुत प्रैक्टिस की। वो टायर बांधते थे, भागते थे, वो डेजर्ट में भागते थे, इतने देर भागते थे जब तक उनके मुंह से खून ना आए, वो नीचे गिर ना पाए, इतना देर उन्होंने प्रैक्टिस की। और आखिर में पाकिस्तान में उन्होंने मैच जीती। और वो मैच जीतने के बाद जब पंडित जवाहरलाल नेहरू, वो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने भारत के लिए एक दिन की छुट्टी डिक्लेयर की। मतलब जो ये जो छुट्टी का गोल है ना, वो milkhasingh ने, मतलब ये उसका लॉन्ग टर्म गोल था। उन्होंने उसकी जो फियांसे थी उसे कहा था कि देख, मैं रनिंग में ऐसी अचीवमेंट करके बताऊंगा कि एक दिन मेरे उस अचीवमेंट के लिए पूरे भारत को छुट्टी मिलेगी, एक दिन की छुट्टी मिलेगी। और उसका वो गोल उनका कंप्लीट हुआ। और जब वो पाकिस्तान में जीते तो पंडित जवाहरलाल नेहरू इन्होंने भारत के लिए एक दिन की छुट्टी डिक्लेयर की। तो इस प्रकार होते हैं short term goal, long term goal and smart goal. और ये पूरे गोल अगर हम हमारे ज़िंदगी में अचीव करते हैं, हम पेपर पे राइट डाउन करते हैं, किसी को हमारे गोल के बारे में बताते हैं, तो हम 100% वो गोल अचीव करते हैं और हम सक्सेसफुल होते हैं। Thank you very much. Have a nice day.